So hello guys, हर हर महादेव। आप सभी को जो लोग खाने पीने के शौकीन होते हैं ना, वो दुकान में तो ढूंढ ही लेते हैं। अच्छी दुकानें जो मिठाइयों की होती है ना, वो फेमस होती हैं। और जो यहाँ पे मैं आई हुई हूँ, ये मैं अभी आई हूँ kamchha पर, जहाँ मुझे एक बहुत फेमस दुकान मिली है। ये राजबंधु स्वीट हाउस, अठारह सौ दुकान स्टार्ट हुई है और ये दुकान बहुत ही फेमस है पूरे बनारस में, राजबंधु स्वीट हाउस के नाम से है। तो आइए आपको अंदर ले चलते हैं और ये शॉप को हम विजिट करवाते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं बहुत बड़ी ये फर्म है, नाम है इसका राजबंधु, दिलों पर राज करने वाला ये है मिष्ठान भंडार स्वीट्स हाउस। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर यहाँ पे कई तरह की आपको मिठाइयाँ मिलने वाली है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे कई किस्म की मिठाइयाँ हैं। यहाँ पर गुजिया भी है, यहाँ पर फ्रूट लड्डू भी है, ऑरेंज बाइट भी है, शुगर फ्री मिठाइयाँ भी आपको यहाँ मिलने वाली है। देखिए यहाँ पान बहार भी आपका मिलने वाला है, चॉकलेट बाइट भी मिलने वाली है, तो अंजीर रोल भी, सारी मिठाइयाँ आपको यहाँ मिलने वाली है। तो थोड़ा सा आपको और दर्शन कराते हैं मिठाई तो आप देख के मुँह में पानी आप सबके भी आ जाए। तो साइड हो जाइएगा, तो साइड हो जाइएगा। तो जैसा कि आप देख सकते हैं ये मिठाइयाँ काजू टोस्ट है, यहाँ बारह सौ रुपये के जी का मिठाइयाँ यहाँ पर होने वाली हैं। हनी कचौड़ी है यहाँ पे, यहाँ बहुत सारी वैरायटी मिठाइयों की पूरी ही मिलने वाली है। मन नहीं भरेगा तो मिठाइयाँ देख देख के, इतना अच्छे यहाँ मिठाइयाँ मिलने वाली हैं। तो यहाँ प्राइस यहाँ प्राइस मेंशन किया गया है। यहाँ मलाई गिलोरी का प्राइस है चौदह सौ रुपये के जी, मलाई सैंडविच है यहाँ पर चौदह सौ रुपये के जी। तो एम आर पी रेट के साथ मिठाइयाँ आठ सौ रुपये किलो से स्टार्टिंग होने वाली है मिठाइयों की और चौदह सौ रुपये के जी तक जाने वाली है। देखिए पूरी वैरायटी है यहाँ पर मिठाइयों की। यहाँ कितने सारे कस्टमर या मिठाइयों के शौकीन जो बनारसी होते हैं ना, वो ढूंढते रहते हैं ढूंढते रहते हैं, एक्सप्लोर करते रहते हैं कि मिठाई अच्छी अच्छी कहाँ मिलती हैं। तो अभी हम यहाँ खड़े हैं वो राजबंधु स्वीट हाउस मैंने बता दिया आपको। तो आइए आपको और भी चीज़ दिखाते हैं कि स्नैक्स में क्या क्या मिलने वाले हैं। आप देख सकते हैं, आप मुझे मत कि आप मिठाइयों को सिर्फ देखिए आज। देखिए यहाँ पे मिठाइयाँ यहाँ पे साढ़े छः सौ रुपये की काजू मंगल मिलने वाला है, कानपुरी यहाँ मिलने वाला है पाँच सौ रुपये के जी, मेवा लड्डू मिलने वाला है साढ़े छः सौ रुपये के जी। तो यहाँ बहुत सारी मिठाइयों के साथ में यहाँ रसमलाई और लस्सी भी है। मिठाइयों की यहाँ पे बहुत सारी अनलिमिटेड प्राइसेस मिलने वाले हैं। साथ ही यहाँ पे आपको स्नैक्स मिलने वाले हैं, पिस्ता है, लच्छा नमकीन यहाँ पर है, लच्छा नमकीन यहाँ पर और भी है, नमकीन है, समोसे है यहाँ पे आपको मतलब काइंड ऑफ वैरायटी मिलने वाली है। साथ में यहाँ पर कचौड़ी और आलू दम भी यहाँ आपको मिलने वाला है। तो सर यहाँ का स्टाफ है, आई थोड़ी सी जानकारी लेते हैं यहाँ मिठाई क्या क्या प्राइस होने वाली है, स्टार्टिंग कितने से वाली है और कौन कौन सी वैरायटी मिठाई क्या मिलने वाली है, ऑनलाइन की सुविधा है या नहीं, कोई जानकारी नहीं से ले लेते हैं। सर पहले अपना नाम बताएं आप,
शिवम गुप्ता।
और ये जगह कौन सी है?
ये जगह कौन सी है?
kamchha.
अच्छा, तो वैरायटी क्या क्या मिठाई भी देने वाले हैं आप?
आइए, हमारे यहाँ के मलाई गिलोरी फेमस है, जो कि पिस्ता और मलाई से बने हुआ है।
और दूर और दूर रखिएगा।
पिस्ता और मलाई गिलोरी है, पिस्ता और मलाई से बना हुआ है ये।
अच्छा, बताइएगा थोड़ा सा।
जी, आपका मलाई गिलोरी चौदह सौ रुपये के जी है।
हाँ,
ये पलंग तोड़ है।
पलंग तोड़ मिठाई, वाह क्या ना, पलंग तोड़ मिठाई, क्या खास बात है?
जी हाँ, ये है, देखिए मलाई और केसर और पिस्ता से बना हुआ है ये।
अरे वाह
ये पलंग तोड़ है, पंद्रह सौ रुपये के जी है मैम। ठीक है। और उसके बाद लाल पेड़ा हुआ आपका पाँच सौ रुपये के जी है मैम, जो कि बाहर ले जाने के लिए बेस्ट है।
जी।
उसके बाद आप ये खीरकदम हुआ, जो कि बाहर ले जाते हैं लोग। छेना, इसके अंदर छेने की गोटी मिलती है और खोए से बना होता है मैम। इसकी लाइफ तीन से चार दिन होती है। और बनारस की फेमस देखिए ये लौंगलता हुआ आपका वन वीक चलता है।
तो मुझे लड्डू दिखाई देते बड़े बड़े से लड्डू, लड्डू किस काम में आते हैं?
लड्डू सगुन का लड्डू है मैम, और जो कि ड्राई फ्रूट होता है।
अच्छा, उसके अंदर क्या कुछ डला हुआ है क्या? ड्राई फ्रूट डला हुआ है उसके अंदर।
जी जी जी।
और सब घेवर वगैरह भी रखे हुए हैं आपने,
घेवर ये है आपका,
घेवर दिखा दो भाई।
घेवर हुआ ये आपका तीन से चार दिन चलने वाला है। और मलाई घेवर सेम डे आइटम होता है।
ओके, मिठाई कितने से होने वाली है?
जी। स्टार्टिंग देखिए पाँच सौ से आपका छेने में मिल जाएगा जी।
पाँच सौ में
और फिर उसके बाद आपका खोया मिलेगा साढ़े पाँच सौ रुपये के जी। और काजू मिक्स आपका हो जाएगा बारह सौ रुपये के जी, जो कि वैरायटी कुछ लगे हुए हैं, कुछ ख़त्म हो चुके हैं।
जी। तो ये पैक चॉकलेट दिख रही है
ये आपके देखिए प्रीमियम में है, जो कि हुआ आपका मेवा bite, orange bite, choco bite, पिस्ता बाइट, बादाम बर्फ़ी, काजू पिस्ता गिलोरी, काजू पिस्ता रोल, पान बहार, जो कि बनारस का फेमस है ये।
जी, पान बहार, यस।
जी हाँ जी। और आपका देखिए नए में आइटम में आपका बना है काजू ठंडई गुजिया, जो कि खाने में बहुत ही स्वादिष्ट है।
अच्छा, ठंडे फ्लेवर इसके अंदर है क्या?
जी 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 हाँ
क्या बात, ठंडे फ्लेवर मिठाई भी आ चुकी है अब हमारे बनारस में, क्या बात है।
जी जी।
तो ये ड्राई फ्रूट लड्डू मुझे दिखाई दे रहे हैं।
ये शुगर फ्री है ma'am, dry fruit sugar free है लड्डू ये।
okay, शुगर फ्री में आ गई मिठाइयाँ।
जी, ये आपका अंजीर है, अंजीर कटलेट है, जो कि आपका शुगर फ्री है। अंजीर रोल है आपका, जो कि शुगर फ्री है। अंजीर शुगर फ्री बर्फ़ी है ये। का कुछ हैम्पर है, कुछ ड्राई फ्रूट ट्रे है।
तो ये क्या प्राइस के होने वाले हैं?
देखिए मैम, आपका साढ़े सात सौ से स्टार्टिंग है ये, आपका साढ़े सात सौ से स्टार्टिंग है, चार हज़ार तक ले है।
जी। अच्छा, ये क्या स्टार्टिंग की है? ये सात सात सौ की है।
ये साढ़े सात सात सौ पचास की है,
अच्छा, तो क्या इसका वेट होगा?
ढाई सौ ग्राम के आसपास में।
ढाई सौ ग्राम वेट इसका होगा।
ये आपका चार हज़ार का है।
क्या बात है, फ्रेम भी हमारे नहीं आ रहे बड़ा ये पैक पैक भैया निकल के रखा हुआ है।
न्यू आइटम दिखा रहे हैं मौर्य जी।
तो साइड हो जाइए भैया।
ये देखिए हमारा best offer V I P package है, ठीक है। सगुन बॉक्स है जिसे बोला जाता है। एक ये हुआ, एक ये हुआ।
तो ये क्या कॉस्ट के होने वाले हैं?
ये छब्बीस सौ, बाईस सौ, चौबीस सौ, पच्चीस सौ।
अच्छा, अगर भी ऐसे आप दे सकते हो तो पूरा पैकिंग करके दे सकते हो।
जी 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 हाँ जी
अपने अकॉर्डिंग हमने मिठाई भी चेंज कर सकते
हाँ, आपका देखिए पैकिंग है।
जी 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 हाँ। ये अपने अकॉर्डिंग जो भी मिठाई चेंज कराना चाहते हैं, मिठाई या नमकीन कुछ भी चेंज करा सकते हैं आप। इसका कैरी बैग भी इसके साथ रहेगा।
अच्छा अच्छा,
इसका छब्बीस सौ फ़िलहाल में है, छब्बीस साढ़े छब्बीस सौ, बट आप अगर मिठाई चेंज करवाते हैं तो जो भी रहेगा वो लगेगा रेट।
कॉस्ट बढ़ जाएगा।
जी जी, घटना होगा घटेगा, बढ़ना होगा बढ़ेगा। ये सगुन बॉक्स है जो कि दो ड्राई फ्रूट, दो नमकीन और बाकी सब मीठे में है। ये आपका छब्बीस सौ, पच्चीस सौ, चौबीस सौ रेंज में यही आएंगे जी।
फिर से यार समोसा भैया बहुत यूनिक दिख रहा है मेरे को। ये समोसे में क्या खासियत है भैया?
देखिए मैम, इसमें वेजिटेबल भरा हुआ है, वेजिटेबल समोसे हैं जो कि इसका प्राइस पचास रुपये है मैम, ठीक है।
हाँ ओके, पचास रुपया।
खाने में बहुत ही स्वादिष्ट है।
हाँ, ये पालक समोसा दिख रहा है मेरे को, ये पालक समोसा।
ये देखिए पालक समोसा है, ये आपका पालक, पनीर, आलू और ऊपर से स्टफिंग होता है पालक का जी।
हाँ हाँ जी। और ये क्या है भाई?
कौन सा?
ये जलेबी दिख रही है।
ये देखिए पनीर जलेबी है।
हाँ हाँ, पनीर जलेबी, पनीर में जलेबी आ चुकी है भाई।
जी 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 हाँ मैम
यहाँ ठंडे काफी सारे फ्लेवर्स भी हैं।
जी। देखिए लस्सी हमारे यहाँ का फेमस है, लस्सी हुआ, केसरिया बादाम दूध हुआ आपका।
सबसे ज़्यादा रिक्वायरमेंट किस मिठाई की हमेशा से होती आ रही है?
देखिए हमारे यहाँ का सबसे ज़्यादा फेमस होता है मलाई गिलोरी मैम, मलाई गिलोरी जो कि बहुत ही बेहतरीन चलता है।
अच्छा
ये हमारी श्री राजबंधु जो ये मिठाई की दुकान है सर, उन अट्ठारह सौ सत्तासी से चली आ रही है और ये हम इस समय एक सौ छप्पन तरह का मिठाई का इसमें प्रयोग कर रहे हैं, जो कि ये अपने में एक अद्भुत चीज़ है।
वाह जी।
और हर त्यौहार को देखते हुए हम लोग ऐसी मिठाई बनाते हैं कि हर छोटे वर्ग और बड़े वर्ग के लोग भी खरीदें। कम दाम की मिठाई, ऊंचे दाम की मिठाई हम लोग हर समय उपलब्ध रखते हैं। इस विशेष तरह का त्यौहार भी हम लोग बनाते हैं। ये फेनी, केसर के फेनी है और सफ़ेद फेनी है, लच्छेदार सुर्ख फेनी है और ये सब देसी घी की हमारी मिठाइयाँ और बादाम पिस्ते की मिठाइयाँ सब बनी हुई हैं। खोए की मिठाइयाँ, घी की मिठाइयाँ हैं जो हर लोगों को पसंद आ रही है।
जी सर।
और
अभी तो क्या कहते हैं, त्योहार ही त्योहार आ रहे हैं, तो किसी को ऑनलाइन बुक कराना कैसे बुक उसका हो सकता है?
अब ऑनलाइन कराने का जैसे लोग बहुत से जोमेटो है या स्विगी है या फ़ोन आता है तो हम लोग कोरियर भी भेज देते हैं मिठाई।
जी सर, ये व्हाट्सएप नंबर कॉल करना होगा, है ना?
जी हाँ, हाँ वो कॉल करना होता है। जी हाँ,
कॉल करना होगा तो मिठाई यहाँ से आपको इनपैक्ट मिल जाएंगी।
जी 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 जी।
जी sir, thank you sir, thank you so much. तो यहाँ कुछ कस्टमर आए हैं, उनसे बातचीत भी कर लेते हैं कि मिठाई की क्या ही यहाँ पे क्या शौकीन है, कि कहाँ कहाँ से ये लोग आए हुए हैं।
सर आप कहाँ से आए हुए हैं मिठाई लेने के लिए यहाँ पर?
मैं ही लोकल भेलूपुर में रहता हूँ।
लोकल है आप, यहीं के हैं?
जी।
मतलब आपका अक्सर यहाँ आना जाना होता ही होता होगा।
जी बराबर, वो पहचानते हैं लोग, काफ़ी लोग मुझे यहाँ।
जी सर। तो सर मिठाई कौन सी पसंद करते हैं आप यहाँ की?
मेरा तो फेवरेट है, देखिए काजू बाइट है, मलाई गिलौरी है और इनका वो रस मलाई वगैरह।
पान रसमलाई वगैरह। तो मैम आप कहाँ से आए हुए हो?
मैं रामनगर से आई हूँ।
आप रामनगर से आए। रामनगर तो हमारा भी एरिया है भाई। तो आपने वहाँ से मिठाई लेने लगे, यहाँ मिठाई लेने की क्या सोची?
दुकान बढ़िया है, बहुत ज़्यादा दिन से चल रहा है। इसका एक कैंपस वहाँ भी है, वो गदो उधर कचौड़ी गली के पास।
जी जी जी।
दुकान सही है, मिठाई सही मिलता है, बहुत स्वादिष्ट मिलता है।
अच्छा, तो क्या मिठाई क्या खाते हैं मिठाई आप कौन सी खाते हैं वो?
रसमलाई जैसे हुआ, ये खोया कश्मीर हुआ, सब मिठाई सारी अच्छी हैं, सारी अच्छी होती हैं।
सारी अच्छी होती है। सकते हैं आप मलाई गिलौरी हमारे यहाँ पास आ चुकी है और देख सकते हैं क्या ही भाई क्या गार्निशिंग की गई पिस्ते विस्ते के साथ। ऊपर मलाई की परत है और नीचे ड्राई फ्रूट सारे भरे हुए हैं। तो खा के बताते हैं आपको राजबंधु की जो मिठाई है कैसी होने है। भाई तारीफ सुनकर रखे हुए हैं, तारीफ के काबिल है या नहीं है। बहुत ही ज़्यादा यम्मी है, नाम है तो काम भी है, बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है। मलाई के ऊपर एक कोट लगी हुई है और अंदर साइड ड्राई फ्रूट्स डले हुए हैं। बहुत ही ज़्यादा अच्छी ये मिठाई है। ये क्या खा रहे हैं?
रसमलाई।
रसमलाई। सर मिठाई कैसी लगती है आपको यहाँ की?
बहुत बढ़िया।
बहुत बढ़िया।
हम्म।
अच्छा, मतलब आप लोग हमेशा यहाँ पे आते रहते हैं?
हाँ, हम लोग यहाँ के रेगुलर कस्टमर हैं। यहाँ का लड्डू, काजू की बर्फी, छेने की मिठाई सब लेते रहते हैं।
जी जी सर।
जी।
यहाँ का और क्या खाया आपने यहाँ का?
यहाँ का अभी तो आज तो अभी रसमलाई खा रहे हैं, कल पहले लड्डू खाए थे, काजू की बर्फी खाए थे और एक छेने का वो आता है छेना पाई करके वो खाए थे। तो काफ़ी है यहाँ पे बढ़िया मिठाई मिलती।
अच्छा अच्छा, मिठाइयाँ काफ़ी ज़्यादा अच्छी होती हैं यहाँ की, भैया जैसे बताया आपको बहुत ही लजीज मिठाइयाँ होती हैं। सो इसी के साथ इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर करिएगा। इसी के साथ बाय बाय।